नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के अपने एजुकेशन और सबसे तेज न्यूज वाले चैनल में। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए बहुत ही जरूरी अपडेट्स हैं कि दोस्तों 2016 में जो नोटबंदी हुई थी उसी तरह दोस्तों मार्च 2021 के बाद अब नहीं चलेंगे पुराने नोट, यानी कि पाँच, दस और सौ रुपए के जो पुराने नोट हैं वो दोस्तों अब मार्च 2021 के बाद नहीं चलेंगे बाजार में। तो चलिए फ्रेंड जान लेते हैं पूरी अपडेट्स, सरकार का बड़ा फैसला। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो बड़ी खबर निकल कर आ रही है कि मार्च के बाद जो है अब नहीं चलेंगे पुराने नोट, सौ, दस और पाँच रुपए के नोट RBI ने दी है बड़ी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, पूरी ऑथेंटिक खबर मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों यहाँ पर आप पहले अपडेट देख सकते हो, तेईस जनवरी 2021 की दोस्तों ये अपडेट्स हैं। आज की दोस्तों ये अपडेट्स हैं कि जो है मार्च के बाद जो है सौ रुपए के नोट और पाँच रुपए के नोट और दस रुपए के जो नोट है पुराने वो दोस्तों बंद हो जाएंगे, यानी कि पूरा बैन लग जाएगा अब पाँच, दस और सौ रुपए के पुराने नोटों पर। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे सौ रुपये, दस रुपये और पाँच रुपये के पुराने नोटों को चलन को लेकर RBI की तरफ से एक अहम जानकारी दी गई है। भारतीय रिजर्व बैंक के मुताबिक मार्च अप्रैल के बाद ये सभी पुराने नोट चलन से बाहर हो जाएंगे। ये जानकारी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के assistant general manager B Mahesh की ओर से दी गई है। दरअसल RBI ने जानकारी दी है कि वह पुराने नोटों की सीरीज को वापस लेने की योजना में काम कर रहा है। और भारतीय रिजर्व बैंक के असिस्टेंट जनरल मैनेजर जो है बी महेश के मुताबिक सौ रुपये, दस रुपये और पाँच रुपये के जो पुराने करेंसी नोट हैं अंततः चलन से बाहर हो जाएंगे, यानी कि मार्च अप्रैल के बाद सौ, दस और पाँच रुपये के पुराने नोट नहीं चलेंगे। और क्योंकि RBI की मार्च अप्रैल तक इन्हें वापस लेने की योजना है, दरअसल सौ रुपये, दस रुपये और पाँच रुपये के पुराने नोट के बदले इन्हें नए नोट पहले से ही सर्कुलेशन में आ चुके हैं और सौ रुपये के नए नोटों का क्या होगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो पुराने नोट है वो तो हो जाएंगे बंद और नए नोटों का क्या होगा। तो भारतीय रिजर्व बैंक की ओर से सौ रुपए का नया नोट साल 2019 में जारी किया गया था। दरअसल नोटबंदी में जिस तरह 500 और 1000 के नोट बंद करके जो है अफरा तफरी मच गई थी, इसीलिए अब RBI अचानक से कोई फैसला या कोई भी पुराना नोट बंद नहीं करना चाहती है, क्योंकि इससे पहले बाजार में उस मूल्य का नया नोट सर्कुलेशन में आया था और इसके चलन में पूरी तरह आने के बाद ही पुराने नोट को चलन से बाहर किया जाएगा। और इस बैठक में लिया गया था बयान। जी हाँ दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक के assistant general manager B Mahesh ने इस बात की जानकारी डिस्ट्रिक्ट लीड बैंक की जो ओर से आयोजित जिला स्तरीय सुरक्षा समिति डीएलएससी और जिला स्तरीय मुद्रा प्रबंधन समिति डीएलएमसी की बैठक में दोस्तों, इस बैठक में नेत्रावली हॉल में दोस्तों ये आयोजन किया गया था और इस बैठक में दोस्तों ये निर्णय लिया गया था। दस रुपए के सिक्कों का क्या होगा। जी हाँ दोस्तों, आपके माइंड में एक और सवाल आ रहा होगा कि दस रुपए के जो पुराने नोट हैं वो तो मार्च अप्रैल के बाद दोस्तों बंद होने वाले हैं, लेकिन दोस्तों जो दस रुपए के सिक्के हैं जो लगभग दोस्तों पचास प्रतिशत गाँव में दस रुपए के सिक्के नहीं चल रहे हैं। दरअसल दस रुपए के सिक्कों को लेकर बाजार में कई तरह की अफरा तफरी फैली हुई है, अफवाह फैल रही है कि मान्य नहीं है और ऐसे सिक्के जिन पर रुपये का चिन्ह मार्क नहीं है, वह ट्रेडर्स या दुकानदार उसे लेने से मना भी कर देते हैं। इस पर RBI का कहना है कि यह बैंक के लिए समस्या का विषय है, इसलिए बैंक समय समय पर इस तरह की अफवाहों से बचाने की सलाह भी करता है। और दरअसल दस रुपए के सिक्कों को लेकर बाजार में कई तरह की अफवाहें फैलती जा रही हैं और ये मान्य नहीं है कि ऐसे सिक्के जिन पर रुपी का चिन्ह नहीं है और वे ट्रेड्स जो छोटे दुकानदार होते हैं उसे लेने पर भी इनकार कर देते हैं। और ऐसे चलन से होंगे पुराने नोट बाहर। जी हाँ दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक ने साल 2019 में सौ रुपए के नोट जारी किए थे और तभी साफ कर दिया था कि पहले जारी किए गए सभी सौ रुपए के नोट भी कानूनी निविदा के रूप में जारी रहेंगे। और इसके अलावा केंद्रीय बैंक ने 8 नवंबर 2016 को नोटबंदी के बाद दो हज़ार रुपए के अलावा दो दो सौ रुपये के नोट भी जारी किए थे। तो जैसा कि दोस्तों मैं आपको स्क्रीन पर बता देता हूं कि जो पाँच रुपए के जो पुराना नोट है वो भी हो जाएगा बंद। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख देख रहे होंगे पाँच रुपए का जो पुराना नोट है यह भी दोस्तों हो जाएगा बंद। इसके अलावा दोस्तों आपको और नोट बता देते हैं दस रुपए का और सौ रुपए का। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे ये पाँच रुपए का एक और पुराना नोट है, ये भी दोस्तों हो जाएगा बंद। इसके अलावा एक और यहाँ पर आप देख सकते हो जो है सौ रुपए का नोट है दोस्तों, ये सौ रुपए का पुराना नोट है, ये दोस्तों बंद कर दिया जाएगा मार्च अप्रैल के बाद। इसके बाद दस रुपए का ये पुराना नोट ये भी बंद हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी बहुत ही जरूरी अपडेट्स। RBI सरकार, आरबीआई भारतीय रिजर्व बैंक का बड़ा बयान कि 10 और 100 रुपए और 5 रुपए के जो नोट है वो जल्द से हो जाएंगे बंद मार्च 2021 के बाद, नहीं चलेंगे पुराने नोट। तो दोस्तों ये अपडेट आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, दबा के इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर इसी तरह की इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर जरूर प्रेस करें। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thanks for you watching my video.